हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel magnet brains पर। Magnet brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड। इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, इस बुक का बहुत महत्वपूर्ण पांचवा चैप्टर पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। इस चैप्टर में अब तक हम लोगों ने खनिज संसाधनों का वर्गीकरण पढ़ा और मैंने आप लोगों को लौह खनिज के बारे में बताया था। हम लोगों ने लौह खनिज में मैंगनीज देखा और लौह अयस्क की खदानों के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा। साथ में हम लोगों ने ये भी देखा कि मैप पर वो खदानें कहाँ पर पाई जाती हैं। पूरे भारत में हम लोगों ने खनिज पदार्थों के वर्गीकरण के बारे में या वितरण के बारे में भी देखा। आज के इस वीडियो में हम लोग अलौह खनिज के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। अलौह खनिज के बारे में पढ़ेंगे और अधात्विक खनिज के बारे में पढ़ेंगे। अलौह खनिज आप लोगों को पता है, ऐसा खनिज जिसमें लोहे का अंश नहीं पाया जाता, जैसे कि तांबा, जैसे कि एल्यूमिनियम, इनमें लोहा नहीं पाया जाता, तो इसे हम अलौह खनिज बोलते हैं। इसी तरीके से कुछ अधात्विक खनिजों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे जो धातुएं नहीं हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बॉक्साइट को छोड़कर अन्य सभी अलौह खनिजों के संबंध में भारत एक निम्न स्थिति में है, ठीक है। तो बॉक्साइट को छोड़ दें और जितने भी हम अलौह स्थिति की अलौह खनिजों की बात करें तो भारत भारत की जो स्थिति है वो अच्छी नहीं है। मतलब भारत में अलौह खनिजों के भंडार उतने अच्छे नहीं पाए जाते। बॉक्साइट की अगर हम लोग बात करें तो बॉक्साइट एक अयस्क है जिसका उपयोग एल्यूमिनियम के विनिर्माण में किया जाता है। बॉक्साइट से एल्यूमिनियम निकलता है। बॉक्साइट मुख्यतः टर्शियरी निक्षेपों में पाया जाता है और लेटेराइट चट्टानों से संबद्ध है। टर्शरी आप लोग चट्टानें जब पढ़ेंगे तो चट्टानों के वर्गीकरण में हम लोग, जैसा कि मैंने पिछली स्लाइड में आप लोगों को बताया था जब हम लौह खनिज पढ़ रहे थे, मैंगनीज की धारवाड़ क्रम की चट्टानों में मैंगनीज पाया जाता है। तो अलग अलग चट्टानें जो होती हैं वो अलग अलग टाइम पीरियड में बनी होती हैं। इसी टाइम पीरियड में टर्शरी चट्टानों का जिक्र जो है वो आता है। तो जब हम चट्टानों के बारे में पढ़ेंगे ना तो उसमें आप लोगों को ये चीज़ बता दी जाएगी। अभी सिर्फ आप लोग याद ये रख लें कि बॉक्साइट के जो भंडार हैं वो टर्शरी निक्षेपों में पाए जाते हैं और लेटराइट चट्टानों से संबद्ध हैं।
यह विस्तृत विस्तृत रूप से प्रायद्वीपीय भारत के पठारी क्षेत्रों अथवा पर्वत श्रेणियों के साथ साथ देश के तटीय भागों में भी पाया जाता है। तो ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए कि प्रायद्वीपीय भारत में ही लगभग सारे खनिज पाए जाते हैं। पर्वत श्रेणियों के साथ साथ और देश के तटीय भागों में बॉक्साइट खनिज पाया जाता है। उड़ीसा बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक थे। सबसे बड़े उत्पादक की अगर मैं बात करूं तो उड़ीसा में सबसे ज्यादा बॉक्साइट मिलता है। कालाहांडी तथा संबलपुर अग्रणी उत्पादक हैं। कालाहांडी और संबलपुर के नाम आप लोगों को याद रखने हैं। दो अन्य क्षेत्र जो अपने उत्पादन को बढ़ा रहे हैं वो है बोलनगीर और कोरापुट। ठीक है, तो उड़ीसा का नाम आप लोगों को बहुत अच्छे से याद रखना है। यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है मैप में, ये डायग्राम में आप लोगों को बताया गया है कि बॉक्साइट की खानें कहाँ कहाँ पर हैं। उड़ीसा में आप लोगों को याद रखना है कोरापुट एक जगह है, यहाँ पर आप लोगों को उड़ीसा का नाम आप लोगों को याद होना चाहिए। बिलासपुर में एल्यूमिनियम मिलता है, मैकाल पहाड़ी में एल्यूमिनियम मिलता है, कटनी में एल्यूमिनियम मिलता है। एल्यूमिनियम मतलब बॉक्साइट की मैं बात कर रहा हूँ। इन तीन जगहों पर हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है। तो उड़ीसा का नाम जब आ, मतलब बॉक्साइट के उत्पादन में अगर पूछ लिया जाए कि कौन टॉप पर है, तो उड़ीसा जो है वो सबसे बड़ा उत्पादक है। ठीक है, और इसके जो जिले हैं और या कालाहांडी, संबलपुर, ये जो है वो अग्रणी उत्पादक जिले हैं। इनका नाम आप लोगों को याद होना चाहिए। मैप पर तांबा और बॉक्साइट की खानें कहां कहां पर हैं आप लोगों को बताया गया है। जब हम तांबा देखेंगे ना तो उसमें खेतड़ी का, अलवर का, भीलवाड़ा, उदयपुर, कुल मिलाकर पूरा क्षेत्र राजस्थान का है और मध्य प्रदेश की बालाघाट खान जो है इसका जिक्र हम लोगों को पढ़ने को आएगा। ठीक है, झारखंड में लोहरदगा जिले की पेंटलैंडस में इसके समृद्ध निक्षेप हैं। गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र अन्य उत्पादक राज्य हैं। प्रमुख कौन सा है? प्रमुख है उड़ीसा। उसके बाद आप लोगों को झारखंड, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के नाम याद रखने हैं। गुजरात के भावनगर और जामनगर में इसके प्रमुख निक्षेप हैं। छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट निक्षेप अमरकंटक के पठार में पाए जाते हैं, जबकि मध्य प्रदेश में कटनी, जबलपुर और बालाघाट में बॉक्साइट के महत्वपूर्ण निक्षेप पाए जाते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ जिले उड़ीसा के देख लिए थे। अब यहाँ पर हमें गुजरात के, झारखंड के और मध्य प्रदेश के जिलों के बारे में बताया जा रहा है, जैसे कि कटनी, जबलपुर और बालाघाट जो कि मध्य प्रदेश में है, यहाँ पर बॉक्साइट के निक्षेप पाए जाते हैं। उड़ीसा में कोलाबा, थाने, रत्नागिरी, सतारा, पुणे और कोल्हापुर महत्वपूर्ण उत्पादक हैं जहां पर बॉक्साइट पाया जाता है। कर्नाटक, तमिलनाडु और गोवा बॉक्साइट के गौण उत्पादक है। गौण उत्पादक का मतलब अगेन कि यहाँ पर उतना ज्यादा बॉक्साइट नहीं पाया जाता जितना हम लोगों ने पिछले जो राज्य है उनमें पढ़ा।
सबसे अच्छा राज्य अगेन मैं बता दे रहा हूँ उड़ीसा है, उसमें उसके बाद आप लोगों को झारखंड का नाम याद रखना है। एक दो एक दो खदानें आप लोगों को याद रखनी है जहाँ पर बॉक्साइट मिलता है, क्योंकि बॉक्साइट अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए तो एक दो खदान का नाम कम से कम आप बता सकें एग्जामिनर को, एग्जामिनर को लगे हाँ भाई पढ़कर आया है। ठीक है, अभी तक मैंने आप लोगों को जो बताया है बॉक्साइट की खाने अगर क्लियर हो गई हो तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आप वीडियो को लाइक नहीं करते, मैं देख रहा हूं कि वीडियो आप पूरी देखते हैं लेकिन स्टूडेंट्स जो हैं वीडियो को लाइक नहीं कर रहे। मैंने पहले भी कहा है आपको वीडियो को जब आप लाइक करते हैं तो इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। इतनी मेहनत हम लोग करते हैं, कभी कई बार बहुत जटिल से जटिल जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको आसान भाषा में आप लोगों को समझाने का काम magnet brains की तरफ से किया जाता है, तो आप लोगों को वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। तांबे की अगर बात की जाए तो बिजली की मोटरें बनाने में, ट्रांसफार्मर बनाने में, जनरेटर बनाने में, विद्युत उद्योग में तांबे का यूज होता है। यह एक मिश्र धातु योग्य आघातवर्ध्य एवं तन्य धातु है। भाई तांबे से मिश्र धातु भी बनती है, दूसरी धातु में हम तांबा मिला देते हैं, जैसे कि पीतल में तांबा मिला दिया। आघातवर्धनीय है, आघातवर्धनीय मतलब इसको हम लोग फैला सकते हैं। तन्य है मतलब इसके तार जो है वो बनाए जा सकते हैं, चादरें बनाई जा सकती हैं। आभूषणों को सुदृढ़ता प्रदान करने के इसे स्वर्ण के साथ मिलाया जाता है, तो सुदृढ़ता कठोरता के लिए इसे स्वर्ण के साथ, गोल्ड के साथ मिला दिया जाता है। तांबा निक्षेप कहां कहां मिलते हैं ये महत्वपूर्ण है। मुख्यतः झारखंड के सिंहभूमि जिले, मध्य प्रदेश के बालाघाट तथा राजस्थान के झुंझुनू जिले एवं अलवर जिलों में तांबा पाया जाता है। अगेन मैं फिर से बता दे रहा हूं, मध्य प्रदेश का बालाघाट जिला, राजस्थान का झुंझुनू जिला, अलवर जिला, यहां पर तांबे पाए जाते हैं, तांबा पाया जाता है। और खेतड़ी जो खान है जो राजस्थान में स्थित है, बहुत महत्वपूर्ण खान है, आप लोगों को याद रखनी है। यहां से तांबा जो है वो निकाला जाता है, तांबे की एक महत्वपूर्ण खदान है। तांबा के गौण उत्पादक मतलब जहां पर तांबा थोड़ा सेकेंडरी निकाला जाता है, प्राइमरी स्टेट्स कौन कौन से हैं वो तो मैंने आप लोगों को बता दिए। तो तांबे के जो गौण उत्पादक हैं वो कौन कौन से हैं? आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले की बात हो रही है, अग्नि गुंडाला की बात हो रही है। कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले से भी तांबा निकाला जाता है, हासर हासन जिले से तांबा निकाल जा, निकाला जाता है और तमिलनाडु का जो दक्षिणी आर्काट जिला है यहाँ से तांबा निकाला जाता है। लेकिन ये महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि ये गौड़ जिले हैं, जो मुख्य जिले हैं वो मध्य प्रदेश हैं, वो राजस्थान है, वो झारखंड है। ठीक है, तो ये जो खदानें आप लोगों को बताई गई ना, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आईएमपी लगा लीजिएगा कि कहाँ कहाँ पर तांबे की खदानें हैं। और ये मैप अगेन मैं फिर से बोल दे रहा हूं आप लोगों को, मैप में एक एक खदान का नाम आप लोगों को बताया गया है विद लोकेशन।
डायरेक्ट आप लोगों से पूछ लिया जाएगा कि भैया अलवर कहाँ है जहां से तांबा निकाला जाता है, या डायरेक्ट खदान बोल देते हैं। भैया कई बार तो ऐसा है कुछ जिले इतने फेमस हैं कि वो लोगों को पता होते हैं, जैसे अलवर, भीलवाड़ा, ये बहुत फेमस जिले हैं, तो डायरेक्ट आप लोगों से खदान पूछ ली जाएगी, खेतड़ी लिख दिया जाएगा कि भैया मैप पर लोकेट करें, या फिर आप लोगों से बिलासपुर बोल दिया जाएगा, बालाघाट लोकेट करने के लिए बोल दिया जाएगा। तो एक एक खदान बहुत महत्वपूर्ण है, मैप पर लोकेट करना आप लोगों को आना चाहिए, पॉलिटिकल मैप आप लोगों को पता होना चाहिए। भारत में अगर अधात्विक खनिजों की बात की जाए, अब हम अधात्विक खनिजों का देखेंगे। अभी तक हम लोगों ने धात्विक सॉरी हाँ अधात्विक खनिजों में हम लोगों ने किसको देखा, जिसमें लोहा अयस्क नहीं पाया जाता, ये लोहे का अंश नहीं पाया जाता, जैसे कि बॉक्साइट हम लोगों ने देखा, हम लोगों ने तांबा देखा, ठीक है। अब हमें अन्य महत्वपूर्ण अधात्विक खनिज का जिक्र करना है जिसका नाम क्या है, अभ्रक। अभ्रक के बारे में हमें पढ़ना है। तो भारत में उत्पादित अधात्विक खनिजों में अभ्रक महत्वपूर्ण है। अभ्रक के उत्पादन में, माइका के उत्पादन में भारत की जो रैंक है ना वो फर्स्ट नंबर पे है, आप लोगों को याद रखना है। स्थानीय खपत के लिए उत्पन्न किए जा रहे अन्य महत्वपूर्ण जो अधात्विक खनिज हैं वो चूना पत्थर, डोलोमाइट और फॉस्फेट है। क्या क्या? चूना पत्थर, डोलोमाइट मैंने बताया भी था जब हम लोग राजस्थान में तांबा, लोहा, सॉरी लोहा तो नहीं मिलता, तांबे का जिक्र पढ़ रहे थे तो मैंने आप लोगों को बताया था तब, ठीक है। तो डोलोमाइट जो है उससे हम लोग, मैंने आप लोगों को बताया था कि सीमेंट बनती है, डोलोमाइट हो गया, चूना पत्थर हो गया, इसलिए राजस्थान में सीमेंट की बहुत सारी फैक्ट्रियां मौजूद है, ठीक है। तो अभ्रक के बारे में हमें पढ़ना है। अभ्रक एक महत्वपूर्ण खनिज है, जैसा मैंने बताया फर्स्ट नंबर पे है अगर मैं रैंक की बात करूं अभ्रक के उत्पादन में इंडिया। अभ्रक का उपयोग जो है वो मुख्य रूप से विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग में किया जाता है। अभ्रक एक पत्थर की तरह होता है, कुछ लेयर्स जो हैं इसमें बनी होती हैं, अलग अलग केमिकल्स अलग अलग इसमें लेयर्स में मौजूद होते हैं। तो इसका मुख्य उपयोग आप लोगों ने देखा होगा, जो प्रेस आयरन जो होती है, जो हम इस्त्री करते हैं, आयरन करते हैं, उसमें अभ्रक का यूज़ किया जाता है क्योंकि ये विद्युत का कुचालक होता है। इसे पतली चादरों में विघटित किया जा सकता है जो काफ़ी सख्त और सुनम्य होती हैं। जैसा कि मैंने बता चुका हूं अभी कि अभ्रक उत्पादन में इंडिया जो है फर्स्ट नंबर पे है। अभ्रक को ही इंग्लिश में क्या बोलते हैं, माइका भी बोलते हैं। भारत में अभ्रक मुख्यतः झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना व राजस्थान में पाया जाता है। इसके पश्चात तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश आते हैं। तो अभ्रक के स्थान आप लोगों को याद रखनी है, खासकर झारखंड और आंध्र प्रदेश का नाम तो आप लोगों को याद ही रखना है, जहां पर अभ्रक मुख्य रूप से पाया जाता है। झारखंड में उच्च गुणवत्ता वाला अभ्रक निचले हरी हजारीबाग पठार की 150 किलोमीटर लंबी और 22 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में पाया जाता है। तो ये अभ्रक आप लोग देख सकते हैं, इसमें अलग अलग लेयर्स जो है वो बनी हुई होती हैं। पता नहीं आप लोगों को उधर से क्लियर विजिबल होगा कि नहीं, पर इसमें अलग अलग अंदर आप जैसे ही जाएंगे आप लोगों को अलग अलग लेयर्स जो हैं वो देखने को मिलेंगी।
आंध्र प्रदेश के नेल्लोर में सर्वोत्तम प्रकार के अभ्रक का उत्पादन किया जाता है। राजस्थान में अभ्रक की पट्टी 320 किलोमीटर लंबाई में जयपुर से भीलवाड़ा और उदयपुर के आसपास विस्तृत है। कर्नाटक के मसूर व हासन जिले, तमिलनाडु के कोयम्बटूर, तिरुचिरापल्ली, मदुरई तथा कन्याकुमारी जिले, महाराष्ट्र के रत्नागिरी, पश्चिम बंगाल के पुरुलिया एवं बांकुरा जिलों में भी अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं। कुल मिलाकर आप लोगों को सिर्फ इतना याद रखना है कि झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अगर आप राज्यों के नाम याद रख लेते हैं और एक दो फैक्ट की अभ्रक उत्पादन में, माइका उत्पादन में इंडिया फर्स्ट नंबर पे है, तो आप लोगों का काम हो जाएगा। तो इस प्रकार हम लोगों ने प्रमुख अधात्विक खनिजों के बारे में देख लिया है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है तो आप लोग बेहिचक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। इसी तरीके से cbse बोर्ड के साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड में magnet brains आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी magnet brains चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नज़र आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होने वाली। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप लोग चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.